रामपुर नामक गांव में एक सेठ रहा करता था। वह सेठ बहुत कंजूस था। एक दिन सेठ के मित्र ने कहा,
भाई, माघ का महीना है, चलो गंगा नहाने चला जाए। नहीं नहीं भाई, मुझे नहीं जाना।
कंजूस था कि कहीं जाने की भी नहीं सोचता था। उसी रात उसकी पत्नी ने कहा,
सुनिए, माघ का महीना है, चलिए गंगा नहाएं। अड़ोस पड़ोस में सभी लोग जा रहे हैं।
अरे सब लोग एक ही बात कर रहे हैं। अरे भाग्यवान, गंगा नहाने जाओ तो वहां पंडे पैसा मांगते हैं।
अरे तो क्या हुआ, चलिए चलते हैं।
पत्नी की जिद के आगे आखिर किसकी चल पाई है। आखिरकार उसे जाना ही पड़ा। गंगा पहुंचकर सेठ मन ही मन बोला,
ओहो, यहां तो बहुत भीड़ है। चलो कहीं ऐसी जगह देखता हूं जहां भीड़ ना हो, वरना तो पंडे बहुत पैसा मांगेंगे।
वह चलता गया, कोई घाट खाली ना मिला। चलते चलते वह शमशान घाट जा पहुंचा।
हाँ, ये जगह ठीक है, यहां सन्नाटा है, यहां कोई पंडा भी नहीं आएगा।
शमशान घाट में शिवजी का वास था। उन्होंने उसे देखा तो मन ही मन सोचा,
अच्छा, तो ये इंसान कंजूसी के कारण यहां नहाने आया है। जरा इसकी कंजूसी की परीक्षा लेता हूं। मैं भी तो देखूं ये कितना कंजूस है।
शिवजी ने पंडे का रूप धरा और जैसे ही आदमी नहाकर बाहर निकला, शिवजी ने उससे कहा,
यजमान, दक्षिणा दीजिए। तुम कौन? यहां तो कोई पंडा नहीं था। ये मेरा क्षेत्र है, यहां की सारी वसूली मैं ही करता हूं। ठीक है, मैं तुमको एक पैसा दूंगा। ठीक है, लाओ तो। पर अभी तो मैं कुछ लाया नहीं हूं। तुम एक पैसा उधार का चढ़ा दो, अपना नाम पता लिखवा दो, हम स्वयं आकर ले लेंगे।
कुछ दिन बाद शिवजी उस सेठ के घर पहुंचे।
कहाँ है यजमान?
सेठ की पत्नी बाहर निकली और उनसे पूछा,
जी आ, आप कौन?
जी, वो यजमान के ऊपर मेरा एक पैसा उधार है।
पत्नी अंदर जाती है और कहती है,
सुनिए, कोई आया है, कह रहा है आपके ऊपर उसका एक पैसा उधार है। कौन है ये?
सेठ उसे पूरी बात बताता है।
आ, तुम एक काम करो, उससे जाकर कह दो कि मेरे पति घर पर नहीं है।
पत्नी बाहर जाती है और कहती है,
आ, मैं भूल गई थी, असल में मेरे पति कहीं बाहर गए हुए हैं, तो आप बाद में आ जाइएगा।
आ, कोई बात नहीं, आपने खाने के लिए जो भी बनाया हो वो मुझे थोड़ा सा खाने के लिए दे दीजिए। मैं यहीं पर रुका हूं, मैं यजमान का इंतजार कर लूंगा।
औरत ने मन ही मन सोचा,
अरे ये कैसा आदमी है, यह तो यहाँ पर खाना भी खाकर जाने की बात कर रहा है।
पत्नी अंदर जाती है।
सुनिए, वह तो खाना मांग रहा है, एक पैसे के चक्कर में खर्चा ज्यादा हो जाएगा, उसको एक पैसा दे दीजिए और चलता करिए।
अरे तू एक काम कर, उसे जाकर कह दे कि मेरे पति बीमार हैं, तो बाद में आना।
पत्नी फिर बाहर जाती है और कहती है,
अरे सुनिए, मेरे पति बहुत बीमार हैं, तो आप बाद में आइएगा जब वह ठीक हो जाएं।
अरे वो बीमार हैं, लाइए मैं उनका इलाज किए देता हूँ, मैं तो वैद्य भी हूँ, लाइए मैं उनको ठीक कर देता हूँ।
सुनिए, वह कह रहा है कि वह वैद्य भी है, वह आपका इलाज कर देगा।
अरे तू उसे भगा दे, अभी उसका हमने एक पैसा तो दिया नहीं है, इलाज करेगा तो पता नहीं और कितना पैसा मांगे। तू एक काम कर, तू उसको जाकर बोल दे कि मेरे पति मर गए हैं।
कैसे फालतू की बात कर रहे हैं आप, तो जिंदा हैं, तो उससे इस तरह का झूठ क्यों बोलना?
अरे तुम ज्यादा मुंह मत चलाया करो, जितना कहा है सिर्फ उतना करो।
मेरे पति मर गए हैं।
क्या बात कह रही हैं? अगर वो मर गए हैं तो उनको ले जाने वाला कोई नहीं होगा। रुकिए, मैं अभी सारे गांव वालों को बुला लेता हूं, हम सारे मिलकर उनको ले चलते हैं।
शिवजी ने सारे लोगों को बुला लिया और उसको शमशान घाट ले जाने की तैयारी करने लगे। वहीं सेठ बार बार अपनी पत्नी को इशारे करके पूछ रहा था कि वह आदमी गया कि नहीं गया। जब उस आदमी को शमशान घाट ले जाने लगे तभी पत्नी बोली,
नहीं, यह मरे नहीं हैं, यह जिंदा है।
हम समझ सकते हैं कि दिमाग काम नहीं करता है, तुम्हारे दिमाग पर आघात हुआ है, इसलिए तुम इस तरह की बातें कर रही हो।
आप बोलते क्यों नहीं कि आप जिंदा हो?
सभी को ऐसा लगता है, पर अब वो मर चुके हैं बहन। पत्नी बहुत रोकती है पर वह लोग नहीं मानते हैं और उसे ले जाते हैं। शमशान घाट पहुंचकर शिवजी बोले,
यजमान, अब आग लगने वाली है, इसके आगे अब कुछ नहीं बचेगा। अगर आप उठना चाहें तो आप उठ सकते हैं।
परंतु आदमी तो बहुत कंजूस था, वह तब भी ना उठा।
उठ जाओ, मैं आज तक लोगों की भक्ति से प्रसन्न हुआ, परंतु तेरी मैं कंजूसी से आज बेहद प्रसन्न हुआ। बता, तुझे क्या वर चाहिए?
तभी सेठ उठता है और कहता है,
अगर आप कुछ देना चाहते हो तो वो जो एक पैसा उधार का है उसे माफ कर दो, आपकी बड़ी कृपा होगी। तथास्तु।
बस उसी दिन से शिवजी का नाम भोले भंडारी पड़ गया। किशनपुरा गांव में दो किसान रहते थे। एक का नाम दिवाकर था और दूसरे का नाम मदन।
दिवाकर बहुत ही गरीब किसान था, जबकि मदन बहुत अमीर था। दिवाकर और मदन दोनों शिवजी भगवान के परम भक्त थे। दिवाकर शिवजी भगवान का ध्यान कर रोज उन पर जल चढ़ाता था। इसके विपरीत अमीर किसान मदन शिवजी भगवान की पूजा अर्चना कर उन पर प्रतिदिन दूध चढ़ाता और उनको अलग-अलग तरह के स्वादिष्ट पकवानों का भोग लगाता। यह देख एक दिन पार्वती शिवजी भगवान से कहने लगी,
स्वामी, स्वामी, दिवाकर नाम का आपका यह भक्त तो बड़ा ही कंजूस आदमी है।
वो क्यों पार्वती?
देखो ना, यह कंजूस दिवाकर आपको रोज केवल जल ही चढ़ाता है और उधर मदन हर रोज दूध चढ़ाता है और आपको नए-नए पकवानों का भोग लगाता है।
पार्वती की यह बात सुनकर शिवजी भगवान मुस्कुराते हुए कहते हैं,
पार्वती, फिर भी दिवाकर मेरा सबसे प्रिय भक्त है।
वह क्यों स्वामी?
उसके दो कारण हैं पार्वती। पहला ये कि उसकी मुझमें सच्ची आस्था है और उसकी भक्ति निस्वार्थ भक्ति है।
और दूसरा कारण क्या है स्वामी?
दूसरा कारण यह है पार्वती कि अन्न, फल, सब्जियां आदि सभी चीजें जल से ही उपजती हैं, इसीलिए मेरा जो भक्त मुझ पर मात्र जल चढ़ाता है उसे पकवान आदि चढ़ाने की आवश्यकता ही नहीं रहती।
यह सुनकर पार्वती जी चुप हो जाती हैं और सोचने लगती हैं।
इस कलयुग में किसी की भक्ति भला निस्वार्थ कैसे हो सकती है? आखिर देखूं तो इस दिवाकर की भक्ति निस्वार्थ कैसे है?
यह कहकर पार्वती जी अदृश्य हो जाती हैं और पहले दिवाकर के घर जाती हैं। उस समय दिवाकर शिवजी भगवान की भक्ति में लीन होता है।
ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। हे शिवजी भगवान, मुझे ज्यादा का लालच नहीं है, बस इतना दे दो कि मेरे परिवार का पेट पल जाए और मेरे घर से कोई अतिथि भूखा ना जाए।
उसके बाद पार्वती जी मदन के घर जाती हैं। मदन भी उस समय शिवजी भगवान के ध्यान और उनकी पूजा अर्चना करने में व्यस्त था।
ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। हे शिवजी भगवान, अगर आप मेरी इच्छाएं ऐसी ही पूरी करते रहे तो मैं आपको इससे भी लजीज पकवानों का भोग लगाऊंगा। इस साल मुझे खेतों से इतनी आमदनी देना कि मैं कुछ और जमीन खरीद लूं।
मदन और दिवाकर की भक्ति देखकर पार्वती जी समझ जाती हैं कि दिवाकर शिवजी भगवान का सबसे प्रिय भक्त क्यों है। वह दिवाकर से अति प्रसन्न होती हैं और उसे अपना आशीर्वाद देते हुए कहती हैं,
सदा सुखी रहो भक्त, तुम्हारी भक्ति सदैव सच्ची और निश्चल बनी रहे।
उसके उपरांत पार्वती जी कैलाश पर्वत पर लौट आती हैं। कुछ समय पश्चात मदन की बहुत अच्छी फसल होती है। उसके खेत में अनाज के ढेर लग जाते हैं।
वह अनाज बेचकर खूब सारा रुपया पाता है और उस रुपए से कई नए खेत खरीद लेता है। मगर तभी उसकी नज़र दिवाकर के छोटे से खेत पर पड़ती है। दिवाकर का खेत देखकर वह सोचने लगता है।
अरे, ये दिवाकर का खेत तो मेरे खेतों के बीच में पड़ रहा है, क्यों ना मैं इसे भी खरीद लूँ। इस तरह ये भी मेरे खेतों का हिस्सा बन जाएगा और मेरे सब खेत एक जगह पर हो जाएंगे।
यही सोचकर मदन दिवाकर के पास जाता है और उसका खेत खरीदने की बात करता है। मगर दिवाकर अपना खेत बेचने से मना कर देता है और कहता है,
मदन भाई माफ करना, मैं अपने दादा परदादा से मिला खेत बेच नहीं सकता। वैसे भी धरती माँ को बेचना शोभा नहीं देता।
देख ले दिवाकर, बहुत अच्छा दाम दूंगा। शिवजी भगवान की कृपा से मेरे पास बहुत धन है।
और शिवजी भगवान की कृपा से मेरे पास संतोष की दो रोटियां हैं। मुझे ज्यादा धन की लालसा नहीं है भाई।
यह सुनकर मदन उससे जलन रखने लगता है और मन ही मन कहता है,
तुझ पर कभी कोई संकट आन पड़ा तो तुझे धन की कीमत का पता भी चल जाएगा। उस दिन तू हाथ फैलाने मेरे ही पास आएगा। शिवजी भगवान करे तुझ पर जल्दी ही कोई संकट आए।
मदन यह कहकर अपने घर लौट जाता है और फिर कुछ दिन बाद उसकी वाणी सत्य हो जाती है। एक दिन दिवाकर की मां अचानक बीमार पड़ जाती है और उसको अस्पताल में दाखिल कराना पड़ता है। डॉक्टर बहुत महंगा इलाज बताता है और कहता है,
देखिए, आपकी माता जी के इलाज में कम से कम पचास हजार रुपए का खर्च आएगा। ठीक है डॉक्टर साहब, आप इलाज शुरू कीजिए, मैं पैसे का इंतजाम करता हूँ।
यह कहकर दिवाकर घर आ जाता है और फिर शिवजी भगवान से प्रार्थना करता है।
हे शिवजी भगवान, मेरे पास माँ का इलाज कराने के लिए पैसे नहीं हैं, कहीं से इंतजाम कराओ भगवान।
मदन तो ऐसे मौके की ताक में ही था। उसे जैसे ही दिवाकर की मां की बीमारी के बारे में पता चलता है, वह तुरंत दिवाकर के घर आ धमकता है और कहता है,
अरे दिवाकर भाई, सुना है तुम्हारी माँ बहुत बीमार है, इलाज के लिए पैसों की जरूरत हो तो बताओ।
यह सुनकर दिवाकर बहुत खुश होता है और मन ही मन शिवजी भगवान का धन्यवाद करते हुए कहता है,
हे शिवजी भगवान, आपने तो मेरी विनती तुरंत सुन ली। आपका बहुत बहुत धन्यवाद भगवान।
दिवाकर को कल्पना में खोई देख मदन पूछता है,
अरे क्या सोचने लगे भाई?
कुछ नहीं मदन भाई, तुम भी शिवजी के भक्त और मैं भी शिवजी का भक्त, फिर सोचना क्या, तुम मुझे पचास हजार रुपए दे दो, फसल आने पर लौटा दूंगा।
ये लो पचास हजार और अपनी माँ का इलाज कराओ।
पैसे की और मदद चाहिए तो वो भी बता देना।
दिवाकर मदन से कर्ज लेकर अपनी मां का इलाज करा लेता है और उधर मदन उसका खेत हड़पने की तरकीब सोचने लगता है। कुछ दिन बाद दिवाकर की फसल पकने पर आ जाती है।
अगर दिवाकर की फसल अच्छी हुई और उसने मेरा कर्जा चुका दिया तो फिर उसका खेत तो मेरे हाथ से निकल जाएगा। कुछ ऐसा करना पड़ेगा कि वो मेरा कर्ज चुका ना पाए। क्यों ना मैं इसकी फसल जला दूं?
यही सोचकर मदन दिवाकर का खेत हड़पने के चक्कर में उसकी फसल में आग लगा देता है और फिर खुद ही चीखते चिल्लाते हुए आग बुझाने का ढोंग करने लगता है।
अरे भागो भागो भागो, कोई जल्दी से फायर ब्रिगेड बुलाओ, दिवाकर के खेतों में आग लग गई, भागो।
फसल में आग लगने की बात सुनकर दिवाकर तो अधमरा सा होकर रह जाता है। फायर ब्रिगेड आती है, मगर उसके आने से पहले ही सारी फसल जलकर राख हो जाती है।
अरे मैं खेतों की तरफ आ रहा था तो आग लग चुकी थी, पता नहीं आग कैसे लगी। शुक्र शिव जी भगवान का, मेरे खेत जलने से बच गए।
पर मेरा खेत तो पूरा जल गया मदन, मेरी तो सारी मेहनत पर पानी फिर गया।
शायद तेरी शिव भक्ति में ही कोई कमी है, इसीलिए तू गरीब से और गरीब होता जा रहा है दिवाकर।
अपने एक भक्त द्वारा दूसरे भक्त के साथ ऐसा पाप कर्म करते देख शिवजी भगवान को बहुत गुस्सा आता है।
क्या हुआ स्वामी, आप एकाएक इतने गुस्से में क्यों हो गए?
पार्वती, मदन मेरा भक्त होकर भी इतना लालची, दुष्ट और पापकर्मी है। अब इसे दंडित करने का समय आ गया है।
स्वामी शांत हो जाइए और कुछ ऐसा कीजिए कि मदन को सीख भी मिल जाए और दिवाकर की रक्षा भी हो जाए। अपने भक्तों को सही राह दिखाना तो आपका कर्तव्य है।
पार्वती जी के समझाने पर शिवजी भगवान शांत हो जाते हैं और उधर मदन दिवाकर को कर्ज के बदले अपना खेत बेचने के लिए मजबूर करने लगता है और कहता है,
देख भाई दिवाकर, तूने फसल बेचकर मेरा कर्ज चुकाने का करार किया था, अब फसल तो रही नहीं, इसलिए या तो मेरे रुपए लौटा या फिर अपना खेत मुझे बेच दे।
मदन भाई, मुझे सोचने के लिए थोड़ा वक्त दो, फिर जो शिवजी भगवान को मंजूर होगा मैं करूंगा।
पर शिवजी भगवान को तो यही मंजूर है, तभी तो ये हो रहा है।
यह कहकर मदन घमंड से हंसते हुए अपने खेतों की तरफ चला जाता है, पर जैसे ही अपने खेतों की तरफ जाता है तो चौंक ही जाता है। उसकी सारी फसल काली पड़ गई थी और बालियों में अनाज का कोई दाना तक ना था। यह देख मदन दहाड़ मार मार कर रोने लगता है।
हाय हाय, ये क्या हुआ? मेरी इतनी अच्छी फसल अचानक कैसे बर्बाद हो गई? हाय।
मदन यह कह ही रहा होता है कि तभी उसके सामने साक्षात शिवजी भगवान प्रकट होते हैं।
शिवजी भगवान क्रोध में आकर कहते हैं,
मदन, तू मेरा भक्त होकर पाप कर्म करता है। दिवाकर का खेत हड़पने के लिए उसका खेत जला दिया और अब अपनी फ़सल के लिए विलाप कर रहा है।
शिवजी भगवान को अपने सामने गुस्से में खड़े देख मदन भय से कांपने लगता है और उनके सामने हाथ जोड़कर कहता है,
हे शिव जी भगवान, मुझसे बड़ी भूल हो गई, क्षमा करो भगवान, मैं भविष्य में कोई पाप कर्म नहीं करूँगा।
क्या दिवाकर जैसी निस्वार्थ भक्ति कर पाओगे?
हाँ भगवान।
मदन की यह बात सुनकर शिवजी भगवान का गुस्सा शांत हो जाता है और वह अदृश्य हो जाते हैं। फिर मदन को अक्ल आ जाती है और वह दिवाकर को अपने सगे भाई जैसा समझने लगता है। उससे अपनी गलती की माफ़ी मांग लेता है और फिर शिवजी भगवान की कृपा से सही रास्ते पर चलने लगता है। एक नदी के किनारे एक छोटा सा गाँव था जिसमें बहुत से मछुआरे रहते थे। उनमें से एक शंभू और उसकी पत्नी नीलम नदी किनारे जाल डाले हुए बैठे थे।
आज एक भी मछली नहीं फंसी। सुबह से यह समय हो गया है।
थोड़ी देर और देखते हैं, फिर चलते हैं। कब तक यूँ ही बैठे रहेंगे?
शंभू बोला,
अरे, ये क्या? ये देखो, कुछ बहकर आ रहा है।
नीलम ने कहा,
ये तो कोई बच्चा है, जल्दी निकालो।
शंभू ने उसे बाहर निकालकर देखा तो उसकी साँसें चल रही थीं। शंभू बोला,
आह, अरे, ये तो ज़िंदा है। लगता है किसी ने पैदा होते ही नदी में बहा दिया।
नीलम ने कहा,
लड़की है ना, इसीलिए बहा दिया होगा।
चलो, जल्दी वैद्य को दिखाते हैं।
वैद्य ने उसके पेट से पानी निकाला और कहा,
अब ये बच्ची सुरक्षित है। अब आप इसे ले जा सकते हैं।
लेकिन अब समस्या यह थी कि बच्ची का क्या होगा।
नीलम, बहुत ही सुंदर और प्यारी बच्ची है। देखो इसके चेहरे पर कितना तेज है। इसको हम ही पालेंगे। किसी और को सौंपें तो क्या भरोसा कोई कैसे रखे?
नहीं नहीं, हमारी पहले ही दो बेटियाँ हैं और अब ये तीसरी।
कुछ भी हो जाए नीलम, आज से यह हमारी बेटी है।
नीलम को शंभू के सामने झुकना पड़ा। बच्ची का नाम शिवानी रखा गया, लेकिन नीलम ने अपनी बेटियों और शिवानी में हमेशा भेदभाव किया, मगर शंभू उसे अपनी बेटियों से भी ज़्यादा प्यार करता था। धीरे धीरे शिवानी बड़ी होने लगी। जब वह उन्नीस साल की हो गई, उसमें भक्ति भाव जागृत होने लगे। वह हमेशा शिवजी का ध्यान करती और ओम नमः शिवाय जपती रहती।
नीलम उसे कहती,
सुन छोरी, हम मछुआरे हैं, पूरे दिन मांस मछली का व्यापार करते हैं। तू क्या पूरे दिन पूजा पाठ में लगी रहती है? कुछ हाथ पैर हिला लिया कर। माँ ने तो पैदा होते ही नदी में बहा दिया, मैं ही कब तक करती रहूंगी?
शिवानी रोती हुई कमरे में चली गई और हाथ जोड़ते हुए बोली,
<laughs> हे भोलेनाथ, मेरी माँ ने मुझे पैदा होते ही नदी में बहा दिया, तो मुझे आपने जीवन क्यों दिया? काश मैं तभी मर गई होती। <laughs>
क्या हुआ बेटी, क्यों रो रही है? नीलम ने कुछ कहा क्या?
नहीं नहीं पिताजी, बस ऐसे ही अपने माँ बाप के लिए विचार आ रहा था।
क्यों बेटी, क्या मैंने तुझे कभी कोई दुख दिया है?
नहीं, नहीं पिताजी, ये तो मेरे भोलेनाथ की कृपा है जो मुझे आप मिले।
फिर उन्हें याद करके दुखी क्यों होती है? जानता हूं नीलम थोड़ी ऐसी है, मगर दिल की वो बुरी नहीं है। उसकी बात दिल पर मत लिया कर।
ये कहकर शंभू ने उसे गले से लगा लिया। शंभू और नीलम घर में मांस मछली बेचते थे, इसलिए कभी पूजा नहीं करते थे। शिवानी ने सोचा,
क्यों ना एक भोले बाबा की तस्वीर लाऊं और उन्हें घर में स्थापित करूं।
अगले दिन वह बाजार जाकर एक शिवजी की तस्वीर ले आई। नहा धोकर उसने अगरबत्ती लगाई और ओम नमः शिवाय का जाप करने लगी।
ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय।
नीलम चिढ़कर बोली,
ये क्या कर रही है छोरी? तू क्यों नहीं समझती, हमारे घर में पूजा नहीं होती। हम दिन में कितनी मछलियां काटते हैं, कोई सुनेगा तो क्या कहेगा, मछुआरों के घर शिवजी की पूजा हो रही है। ये तस्वीर हटा दे यहाँ से और घर के काम में ध्यान दे। तेरा नाम शिवानी इसीलिए ही नहीं रखा था कि तू दिन रात शिव की भक्ति में लीन रहे। माँ, मुझे भोलेनाथ की पूजा करने से शांति मिलती है, मैं सब काम कर लूंगी, आप चिंता न करो।
शिवानी बेचारी घर के काम में जुट गई। अगले दिन उसने देखा कि उसकी बहनों प्रिया और सोनी ने शिवजी की तस्वीर वहां से हटा दी। शिवानी ने सब जगह ढूंढा, लेकिन तस्वीर उसे नहीं मिली। शिवानी परेशान थी। दो दिन बाद शिवरात्रि है, मां मंदिर भी नहीं जाने देगी उसे, फिर वह पूजा कैसे करेगी?
शिवानी ने मिट्टी से शिवलिंग बनाया। उसने शिवरात्रि का व्रत रखा और शिवलिंग की पूजा करके अपना व्रत संपन्न किया। शिवानी बोली,
हे भोलेनाथ, मैंने हृदय से आपका शिवरात्रि का व्रत रखा है। बस एक बार मुझे जन्म देने वाली मेरी माँ मिल जाए ताकि मैं उनसे पूछ सकूं कि उन्होंने मेरे साथ ऐसा क्यों किया।
नीलम ने उसके शिवलिंग को बिगाड़ते हुए कहा,
अगर अपनी माँ के पास ही जाना था तो मैं बीस सालों से तुझे ऐसे ही रखे हुई हूँ, पहले ही क्यों नहीं चली गई? माँ, मैं सिर्फ जानना चाहती हूँ कि ऐसी क्या मजबूरी थी जो उन्होंने मुझे नदी में बहा दिया था, लेकिन आपने तो भोलेनाथ का शिवलिंग ही बिगाड़ दिया। अब मैं पूजा कैसे करूंगी?
थोड़ी ही देर बाद नीलम के हाथ पैर कांपने लगे और वह बेहोश होकर गिर पड़ी। शिवानी घबराकर बोली,
माँ, माँ, आपको ये क्या हो गया माँ?
प्रिया ने कहा,
माँ को शायद लकवा मार गया है।
इस पर सोनी बोली,
माँ, आपने शिवलिंग बिगाड़ दिया, कहीं ये उसकी वजह से तो नहीं हो गया? पिताजी जल्दी आओ, देखो तो माँ को क्या हो गया है।
नीलम, तुम हमेशा शिवानी की भक्ति के रास्ते में अड़चने पैदा करती रही हो। ये सब उसी का नतीजा है। वो शिवानी है, मतलब शिव की वाणी। उसकी वाणी शिवजी के हृदय तक जरूर जाती होगी।
नहीं पिताजी, मेरे भोलेनाथ कभी किसी को कष्ट नहीं दे सकते। मैं भोले बाबा की सच्चे दिल से पूजा करूंगी, माँ जरूर ठीक हो जाएंगी।
अगले दिन शिवानी ने फिर से शिवलिंग बनाया, शिवजी की तस्वीर लाई और भूखी प्यासी पूरे दिन ओम नमः शिवाय का मंत्र जपती रही। शाम को जब वह पूजा सामग्री नदी में विसर्जित करने गई तो वहां एक स्त्री बैठी रो रही थी। शिवानी ने उससे पूछा,
क्या हुआ, आप क्यों रो रही हैं?
मेरे बेटे ने मुझे घर से निकाल दिया है, अब मैं कहाँ जाऊंगी? पति को गुजरे हुए भी दस वर्ष बीत चुके हैं, अब मेरा दुनिया में और कोई नहीं है।
हम मछुआरे हैं, अगर आपको बुरा ना लगे तो आज रात हमारे यहाँ रुक जाओ। क्या पता कल तक आपके बेटे का गुस्सा शांत हो जाए और वो आपको वापस ले जाए।
शिव जी तुम्हारी इच्छा पूरी करे बेटी, आज रात को मैं तुम्हारे यहाँ रुक जाऊंगी। शिवानी ने घर जाकर देखा तो नीलम ठीक हो गई।
माँ, शिवजी ने मेरी सुन ली, आप ठीक हो गई। बेटी, तेरे शिवरात्रि के व्रत और पूजा ने मुझे ठीक कर दिया है। अब मैं कभी तेरी पूजा भंग नहीं करूंगी।
मुझे शिवलिंग बिगाड़ने की सजा मिल गई है, मुझे माफ कर देना, मैंने तुझे बहुत सताया है। ये क्या कह रही हो माँ, मैं बहुत खुश हूँ, आपको शिवजी ने ठीक कर दिया।
शिवानी, ये कौन है?
स्त्री रोती हुई बोली,
मैं भी अपनी करनी का फल भुगत रही हूँ। भोले बाबा ने मुझे चार बेटियां दी, मेरे पति ने तीनों बेटियां किसी को बेच दी। <laughs> जब मुझे चौथी बेटी हुई तो मैंने उसे नदी में बहा दिया। मैंने दिन रात शिव की पूजा की, तब एक बेटे को जन्म दिया। आज उसी बेटे ने मुझे घर से बाहर निकाल दिया। <laughs> ये कितने समय पहले की बात है बहन? बीस साल पहले की।
क्या हमारी शिवानी ही तो आपकी बेटी नहीं? वो बीस साल पहले हमें नदी में बहती हुई मिली थी।
क्या क्या वह सफेद कपड़े में लिपटी हुई थी?
हाँ, वो सफेद कपड़े में ही लिपटी हुई थी।
उस स्त्री ने शिवानी को गले से लगाकर कहा,
तू ही मेरी बेटी है शिवानी, मैंने तुझे बेचे जाने से अच्छा तुझे मार देना उचित समझा। मुझे माफ कर दे बेटी, मैं मजबूर थी। <laughs> जानती हो बहन, शिवानी हमेशा भोलेनाथ से अपने माँ बाप को मांगा करती थी। आज उसकी प्रार्थना सफल हुई और उसे उसकी माँ मिल गई।
शिवानी की आंखों से खुशी के आंसू बहने लगे और वह बोली,
हे भोलेनाथ, आपने मेरी विनती सुन ली। अब मैं हर शिवरात्रि को आपका व्रत रखूंगी। हाँ शिवानी, अब से हम भी तेरे साथ भोलेनाथ की पूजा करेंगे। और तेरी माँ को तेरे भाई ने घर से निकाल दिया है ना, इसलिए ये भी हमारे साथ ही रहेंगी।
भोलेनाथ मुस्कुरा रहे थे।
हे भोलेनाथ, आखिर तुमने शिवानी की पूजा का फल उसे दे ही दिया।
हे प्रिय, जो भी मेरा शिवरात्रि का व्रत सच्चे मन से पूर्ण करेगा, मैं उसकी सारी इच्छाएं पूरी करूंगा।